दोस्तों, ठंड का मौसम आया और साथ ही साथ लाया अपने साथ हम सबों का प्यारा मकर संक्रांति का त्यौहार, जिसमें हर घरों में बनता है til ke laddu. बट बिना चीनी और बिना चाशनी के आज हम बनाने वाले हैं til gud ke laddu. तो चलिए बनाते हैं। अब til gud ke laddu बनाने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट किया और मैंने यहाँ ऐड किया है मूंगफली के दाने 100 ग्राम। आप चाहें तो यहाँ पे दूसरे ड्राई फ्रूट्स भी 100 ग्राम की क्वांटिटी में ऐड कर सकते हैं। मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम मूंगफली के दानों को भून लेंगे। और देखिए ये हमारे मूंगफली के दाने भुन गए, बिना तेल के हम इनको भून रहे हैं, सूखा ही भुनना है। और अब इसको हम देखिए दूसरे प्लेट में ठंडा होने के लिए रख देंगे और हाथों से हम थोड़ा सा मसल कर देखेंगे, यदि छिलके अच्छे तरीके से उतर रहे हैं that means हमारे मूंगफली अच्छे तरीके से भुन चुकी है। अब इसको ठंडा करने के लिए हम यूं ही खुली हवा में छोड़ देंगे। अब लेने वाले हैं हम दूसरी कढ़ाई और उसमें डालने वाले हैं तिल। यहाँ मैंने 200 ग्राम सफ़ेद तिल लिया, आप चाहें तो सफ़ेद तिल 100 ग्राम और 100 ग्राम आप काला तिल भी यूज़ कर सकते हैं, तो मर्जी आपकी, आप केवल सफ़ेद का बनाएं या सफ़ेद और काले का बनाएं। इसको लो मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें भुनना है तब तक कि जब तक कि इसमें से हल्की खुशबू ना आने लगे, हल्का पिंकिश कलर हो जाए और जो तिल के दाने हैं वो थोड़े से फूल जाए और इसमें से एक चटकने की आवाज़ आएगी। तो ये देखिए हमारा तिल करीबन 2 मिनट लगा भुनने में, हमारा तिल भुन गया। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। इधर हमने जो मूंगफली के दाने ठंडे होने के लिए रखे तो वो अच्छी तरीके से ठंडे हो चुके हैं। अब इनको हम हाथों से मसल कर इसके छिलके हम उतार देने वाले हैं। कुछ इस तरीके से छिलके पूरे हमने उतार दिए। अब इसको मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसका हम एक दरदरा पाउडर तैयार करेंगे। आप चाहें तो पल्स मोड पर भी इसका एक दरदरा पाउडर तैयार कर सकते हैं। कुछ इस तरीके का पाउडर हमें तैयार करना है। अब हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में हमने जो तिल भुना था वो डालेंगे और साथ ही साथ यहाँ 300 ग्राम ले रही हूँ मैं गुड़। तो याद रहे जितना तिल और मूंगफली की क्वांटिटी होगी सेम क्वांटिटी का गुड़ हमें लेना है। यहाँ हम अभी कोई भी पानी नहीं डालेंगे और न ही इसकी हम कोई चाशनी बनाएंगे। लो फ्लेम पर इसको हम कंटिन्यूअस स्टर करते रहेंगे और गुड़ हमारा पिघलता जाएगा। ये देखिए गुड़ हमारा अच्छी तरीके से पिघल चुका है। अब जो हमने मूंगफली के दाने दरदरे पीस के रखे थे ना, उसे हम इसमें मिक्स कर देने वाले हैं। अब मूंगफली के दानों को भी तिल गुड़ के साथ हम अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स करेंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ 1 टेबल स्पून घी, इससे हमारे लड्डू बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। इनको भी इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है मैंने। कंटिन्यूस स्टर करते रहें, अदरवाइज तिल नीचे से जल जाएगा। और फ्लेम हमारा याद रखें एकदम लो होगा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिखेगा हमारा पूरा मिक्स होने के बाद। अब इसमें एक बाइंडिंग तो हमें देनी होगी ना, तभी तो लड्डू बनेगा। तो यहाँ हम केवल 2 टेबल स्पून हम पानी डालेंगे ताकि गुड़ की जो हल्की सी एक चाशनी बनके इसमें लिपट जाए। तो ये देखिए इसको अब कंटिन्यूअस हम स्टर करते रहेंगे तब तक कि जब तक कि हमारे ये पूरा मिश्रण जो है एक इकट्ठा ना होने लगे। देखिए ये अच्छी तरीके से इकट्ठा हो रहा है और कढ़ाई छोड़ रहा है, that means हमारा मिश्रण तैयार हो गया है लड्डू बनने के लिए।
तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की ये सिंपल तिल गुड़ के लड्डू की रेसिपी आपको पसंद आ रही होगी। अब इसको हम एक दूसरे प्लेट में, जिसमें मैंने थोड़ा सा घी लगा रखा था, उसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए, क्योंकि गरम-गरम लड्डू तो हम बना नहीं पाएंगे। तो आप यदि इस स्टेज में चाहते हैं कि आप इसकी बर्फ़ी बनाएं तो इसको आप जमा के इसको बर्फ़ी शेप में काट लीजिए, और चाहें तो इसके गोल गोल लड्डू बना के फिर सूखे तिल में इसको लपेट दीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको आज की पसंद आई होगी और आप मकर संक्रांति में तिल गुड़ के लड्डू जरूर बनाएंगे। रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। हैप्पी मकर संक्रांति।